नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Guruji Uttarakhandi चैनल में। तो स्टूडेंट, जैसा हमने आपसे वादा किया था कि हम आपको जो नौ बजे वाली क्लासेज हैं वो आपको ज़रूर देंगे, तो आज हम यहाँ पे दोबारा से स्टार्ट करेंगे डायमेंशन वाला, क्योंकि अगर आप कोई भी सिलेबस देखें जहाँ पे आपको फिजिक्स पढ़ाई जा रही है, चाहे आप वो जो आपका अग्निशमन द्वितीय अधिकारी का एग्जाम है उसके लिए, lab assistant का जो एग्जाम है उसके लिए, या फिर जो ganna paryavekshak में आपकी फिजिक्स आनी है, वहाँ पर सभी में आपका जो डायमेंशन टॉपिक है वो वहाँ पे है। मैं समझता हूँ कि आपने डायमेंशन से रिलेटेड जो थ्योरी है वो थ्योरी आपने पढ़ ली होगी। आज हम डायमेंशन से रिलेटेड कुछ आपके यहाँ पे एमसीक्यूज करेंगे, तो मैं चाहूँगा कि मेरा आंसर देने से पहले आप ये आंसर, अपने आंसर जो है वो ज़रूर आंसर दें। तो चलिए अब हम आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट, हमारा पहला क्वेश्चन है alpha is equal to beta T plus lambda. ये आपको एक रिलेशन दिया हुआ है जहाँ पे अल्फा और लैम्डा को मीटर में मेजर किया जाता है और जो टी है उसको सेकंड में मेजर किया जाता है। तो बीटा की आपको जो एसआई यूनिट है वो आपको बतानी है। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, जो डायमेंशन वाली हमने प्रॉपर्टी पढ़ी है कि जो जो सेम डायमेंशन जिनकी है, सेम डायमेंशन वाले की आपका क्या होना चाहिए, डायमेंशन सेम होनी चाहिए, तभी आप उनको ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे करके देख लेते हैं। Alpha is equal to beta T plus lambda, यानी जो अल्फा की डायमेंशन होगी वही आपकी बीटा टी की डायमेंशन होगी। बीटा की क्या होगी, अल्फा अपॉन टी। अल्फा आपको मीटर में दिया गया है तो एल डिवाइडेड बाई टी, ठीक है। तो यानी अगर हम इसको लिखना चाहें तो ये कितना जाएगा, एल टी माइनस वन। अब इसको हमने जो यहाँ पे यूनिट दी हुई है तो मीटर सेकंड माइनस वन, यानी जो इसका ऑप्शन नंबर आपका है फोर एम एस माइनस वन, ये यहाँ पर आपका क्या है, ये हमारा जो है ऑप्शन नंबर सही है। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following physical quantity is dimensionless, कौन सी बीमाहीन राशि है। तो बीमाहीन राशियों में अगर आप देखेंगे तो M zero L zero T zero आता है, ठीक है। एंगल, स्ट्रेन, स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी कोण, विकृति और विशिष्ट गुरुत्व, ठीक है। तो ये तीनों ही डायमेंशनलेस हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका क्या है, वो आपका है ऑल ऑफ दीज। क्या है वो आपका ऑल ऑफ दीज है। ओके, अब यहाँ पे आपको करना क्या है, आपको एक सूत्र याद, इनके जो फॉर्मूले हैं वो याद करने हैं। जैसे एंगल, ठीक है, एंगल का आपका क्या है, एंगल होता है कोण बराबर क्या होता है, जो होता है चाप बट्टे त्रिज्या। क्या होता है, चाप बट्टे त्रिज्या, यानी आर्क डिवाइडेड बाय रेडियस। तो ये भी आपका लेंथ, ये भी आपका लेंथ, दोनों कट गए, जीरो हो गया। स्ट्रेन हमने पढ़ा है, विकृति क्या पढ़ा है, चेंज इन लेंथ।
divided by original length, change in length divided by original length, ठीक है। स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा है density of object divided by density of water at 4 degree centigrade, ठीक है। तो ये लेंथ है, यहाँ पे भी एल, ये एल ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ डेंसिटी से डेंसिटी कैंसिल आउट हो गया, तो किसी की आपकी जो आपकी डायमेंशन बची नहीं, तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर क्या है, उपरोक्त सभी। ओके, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है choose the physical quantity having same dimensional formula as that of energy. Energy की जो आपकी डायमेंशन है वो किसके आपके इक्वल है, तो एनर्जी की जो आपकी होती है तो आपको पहले याद करना पड़ेगा एनर्जी की क्या है, M L square T square, क्या है, M L square T square. आप किसी भी फॉर्मूले से इसको भी आप निकाल सकते हैं। जैसे एनर्जी हमने जो स्थैतिक ऊर्जा पढ़ी हुई है एम जी एच, तो एम हो गया, जी का क्या होता है, जी एक आपका एक्सिलरेशन है, तो एक्सिलरेशन आपका कितना हो गया L T minus two, height कितनी हो गई एल, तो आप इनको कर दीजिएगा, कितना आ गया M L square T minus two. यहां से आपने एनर्जी की निकाल ली, तो एनर्जी की आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब यहां पर अगर हम देखें प्रेशर, ठीक है, तो इसमें हम पहले प्रेशर का देख लेते हैं। प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है, एफ अपॉन ए। क्या होता है, pressure is equal to F upon A, ठीक है। तो यहां से एफ की कितनी होती है, M L T minus two, M L T minus two divided by acceleration, sorry area L square. तो ऊपर जाने पे कितना हो गया, M L minus one T minus two, तो ये भी नहीं हुई, ठीक है। अब पावर की देख लेते हैं। पावर, पावर क्या होता है भाई, पावर होता है rate of work done, W upon T, ठीक है। तो W की, अच्छा यहाँ से तो हमको अगर वैसे ही पता लग गया M L square T minus two, ये M L square T minus two है, ठीक है। ये आपकी कौन सी है, M L square T minus two. तो ये जो आपकी एनर्जी है इसकी आप याद रखेंगे, ठीक है। मैंने पहले गलत लिखा था, M L square T minus two. तो वर्क की आपको वैसे ही अब याद रहेगी, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या आ गया आपका, वर्क डन, ठीक है। फोर्स की तो आपकी M L T minus two होती है, ठीक है। तो आपका ये टाइम आ जाएगा, तब आपका कम हो जाएगा, फिर भी आप उसको कर सकते हैं। तो जो आपका एनर्जी है वो एनर्जी की डायमेंशन किसके इक्वल है, वो आपका वर्क डन के इक्वल है। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है which of the following is not an application of dimensional analysis. निम्न में से कौन सा विमितीय विश्लेषण का अनुप्रयोग नहीं है, ठीक है जी। तो हम देखिए कन्वर्जन तो करते ही हैं, हम उसका जो डायमेंशनल मतलब करेक्टनेस भी हम चेक करते हैं, उनके बीच में हम रिलेशन भी फिजिकल क्वांटिटीज के बीच में लेके आते हैं, लेकिन जो डायमेंशनलेस कांस्टेंट है उसकी वैल्यू हम फाउंड नहीं कर सकते हैं। तो इसका क्या है, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, ये राइट आंसर है। आगे चलते हैं। ओके, ये क्वेश्चन है, इसमें फिर से हमको देखिए वही चीज़ें आपको याद करनी है कि जो हमारे कंसेप्ट था ना वो आपको यहाँ पे समझना है। तो यहाँ से अगर आपको देखिए बी का निकालना है तो बी का फॉर्मूला आपका क्या बन के आ जाएगा, बी का फॉर्मूला बन जाएगा F upon Q V sine theta. अब एफ का क्या होता है, एफ का होता है एम इंटू ए, ठीक है, मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ पहले। एफ इज इक्वल टू कितना होता है, एम ए, मास एम, ए का कितना होगा एल टी माइनस टू, तो ये कितना हो गया M L T minus two, ठीक है, कितना हो गया फोर्स का M L T minus two हो गया। अब हम चलते हैं क्यू, क्यू का फॉर्मूला क्या होता है, क्यू होता है Q is equal to I T, I का क्या होता है एम्पियर, टी का टाइम, तो इसका कितना हो गया ए टी, ठीक है। वी का क्या होता है एल टी माइनस वन, ठीक है। साइन थीटा की कोई वैल्यू नहीं होती है, अभी कोई भी डायमेंशन नहीं होता है। अब इसको आप सॉल्व कर दीजिएगा तो ये एम तो ऐसे ही रहेगा, एल से एल कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, टी ऊपर जाएगा minus two plus one, minus two plus one आपका कितना होता है, ठीक है, ओके, एक ये टी भी है, ये टी से टी आपका पहले कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, तो ऊपर कितना बचेगा केवल इस एल से ये एल कैंसिल आउट हो जाएगा तो M T minus two A minus one, ठीक है, तो M T minus two A minus one ये आपका कौन सा है, ये आपका ऑप्शन नंबर टू है, ठीक है, कौन सा है, ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। यहाँ तक हमने कुछ क्वेश्चन कर लिया, आगे करते हैं, आप ध्यान दीजिएगा और मैं तो चाहूंगा मेरा आंसर देने से पहले आप आंसर निकालें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, find the unit of B in the relation of A where P is the pressure, P is equal to A, okay, P B की इकाई ज्ञात कीजिए जहां P pressure है और इतना है, ओके, ठीक है। तो P is equal to ये निकाला तो B is equal to कितना आ जाएगा, B is equal to आ जाएगा A minus X square P into T, यही आएगा फॉर्मूला, ठीक है। अब x किसमें है, x आपका दूरी में है, यानी इसका L स्क्वायर हो जाएगा, तो इसका भी आपका L स्क्वायर होना है, तो ऊपर जो इसकी यूनिट बनी ये आपकी L स्क्वायर बनी। ये आपकी समझ में आई कैसे, हमने पढ़ा हुआ है कि समान विमाओं वाले ही ऐड होते हैं। अगर x की L है तो इसका कितना हो जाएगा एल स्क्वायर, तो A का भी कितना होना चाहिए एल स्क्वायर, तो ऊपर वाला जो है न्यूमरेटर उसकी एल स्क्वायर हो जानी चाहिए। P प्रेशर अभी हमने निकाला था, P कितना होता है, P is equal to F upon A, यानी M L T minus two divided by L square, ठीक है। तो वहां से P का आपका कितना आ जाएगा M, A के ऊपर जाएगा तो L minus one T minus two, ठीक है, और ये कितना जाएगा T, अब आप इसको सॉल्व कर दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए ये ऊपर जाके थ्री बन जाएगा, मतलब ये माइनस वन, ठीक है, ये माइनस वन ऊपर जाके पहले ये एम ऊपर जाएगा तो इसका कितना जाएगा एम माइनस वन, ये ऊपर जाएगा, ये माइनस का प्लस बन जाएगा एल क्यूब, ये टी माइनस वन हो जाएगा, ऊपर जाके टी की पावर वन बन जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से निकाल दीजिएगा एम माइनस वन यानी K G minus one M cube second one. तो इसका आप ये देखिएगा यहाँ से आपका आया, ये मास है किलोग्राम में माइनस वन, एल मीटर में है क्यूब आ गया, टी सेकंड में है वन आ गया। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर टू। कौन सा है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन है P is equal to Q X plus R T square, P is equal to Q X plus R T square, इसमें R upon Q की निकालनी है। तो फिर से वही कंसेप्ट, मतलब साइड में आप लिख लेते हैं P किसके इक्वल होगा क्यू एक्स के, तो Q किसके इक्वल होगा P upon x के, ठीक है। फिर आपने क्या निकाला, आर पी किसके इक्वल होगा आर टी स्क्वायर के, ठीक है। तो are is equal to कितना हो जाएगा P अपॉन टी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है जी। यहां से आप वो निकाल दीजिएगा, क्या नाम है उसका, जो आपका ये है, हम बोलेंगे उसको आर अपॉन क्यू आपको निकालना है ना, आर अपॉन क्यू। तो आर अपॉन क्यू कितना हो गया, देखिए पहले आर की वैल्यू लिख लीजिएगा, P upon T square divided by P upon X, ठीक है। तो इस P से ये P cancel out हो गया, ये कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो ये कितना आ गया x अपॉन टी स्क्वायर, ठीक है, x अपॉन टी स्क्वायर आया। तो x की वैल्यू कितनी है मीटर में, और ये ऊपर जाके कितना हो जाएगा माइनस टू, ये मतलब इसको आप ऐसा लिख सकते हैं ना x इंटू टी की पावर माइनस टू, तो metre into second minus two, मतलब इसका ऑप्शन नंबर वन, ठीक है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या मीटर सेकेंड पावर माइनस टू, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया होगा। फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। हमारा अगला क्वेश्चन है x is equal to A T plus B T square, x is equal to A T plus B T square, तो ये आपको निकालना है। तो फिर से वही सिंपल सा, x किसके इक्वल होगा ए टी के, तो a is equal to किसके हो जाएगा x अपॉन टी, यानी ये l अपॉन टी, यानी मीटर सेकेंड माइनस वन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि आपने करना क्या था, एक ही अगर आप निकालेंगे तो आपको ऑप्शन पता लग जाएगा, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो आपने सीधा इस पे लिख देना है। अब आपने क्या किया, यहाँ पे आपको बी की निकालने की जरूरत ही नहीं है, आपने लगभग लगभग आप मान के चलिएगा कि अपने पंद्रह से बीस सेकंड आपने यहाँ पे बचाए। आपको देखो करना क्या है, अगर आपके एग्जाम की अगर हम बात करें तो 120 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, तो आपके पास लगभग एक मिनट कुछ सेकंड का टाइम है। तो टाइम बहुत प्रीसियस है, टाइम मैनेज आपको करके चलना पड़ेगा। तो आपको ऑप्शन से ढूंढना है, आपको पूरी थ्योरी थोड़ी लिख के आनी है, पूरा क्वेश्चन डिराइव करके या पूरा आंसर ऐसे नहीं निकालना, आपको पता लगना चाहिए बस। एक से अगर आपका बन जाता है तो आप उसी से काम चलाइएगा, ठीक है। आगे चलते हैं।
आगे है if the unit of length time and mass increased by, ठीक है जी, ओके गुड। अब जी का सबसे पहले आप क्या निकालिएगा, जी को सबसे पहले आपका क्या है, जी एक एक्सिलरेशन है, कौन सा है, गुरुत्वीय त्वरण है, ठीक है। गुरुत्वीय त्वरण का जो आपका होता है वो कितना होता है, एल टी माइनस टू, कितना होता है, एल टी माइनस टू। ये इसकी डायमेंशन होती है किसकी, जी की, ये आपको याद करनी पड़ेगी, नहीं तो आप निकाल सकते हैं। Acceleration is equal to V upon T, V का आपका क्या होता है, L T minus one divided T, तो एल टी माइनस टू, ठीक है। ये निकाला, एल कितने टाइम्स बढ़ रहा है भाई, टेन टाइम्स बढ़ा दो जी। ये कितने टाइम्स बढ़ रहा है, ये भी आपका टेन टाइम्स बढ़ रहा है, तो ये टेन एल, टेन का ये हो गया हंड्रेड, टेन की पावर माइनस टू, ठीक है, इंटू टी की पावर माइनस टू, ये नीचे आपका आ जाएगा, तो ten upon ten square into L T minus two, तो इसको लिख लेंगे L T minus two divided by ten. तो वो टेन टाइम्स क्या हो रहा है आपका, डिक्रीज हो रहा है। जब भी आप दस किसी को डिवाइड करते हैं तो वैल्यू आपकी क्या हो जाती है, वैल्यू आपकी घट जाती है। तो इसका जो आंसर है वो क्या आएगा, decreased by ten times, option number A जो आपका डिक्रीज्ड बाय टेन टाइम्स ये आपका आ जाना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आप इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिएगा, जो F is equal to X cos P T plus Y sine Q S, if T and S are time and distance, find dimension of P upon X. Okay, सबसे पहले आप P और T की तो निकालिए, उसके बाद आपको पता लगेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको जो चीज़ याद करनी है ना, वो आपको याद करनी है, जो भी आपके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं वो डायमेंशन लेस होते हैं, उनकी कोई भी डायमेंशन नहीं होती है। मतलब ये कॉस थीटा लिखा हुआ है, फिक्स वैल्यू है, तो जो पी टी है इसकी आपकी ज़ीरो हो गई, तो आपको जो पी है उसकी कितनी हो जाएगी, टी माइनस वन, ठीक है, ये आप नोट करेंगे। फिर आपको निकालनी है Q की, Q की S में है, Q S is equal to zero, मतलब जीरो का मतलब एम जीरो एल जीरो, ये जीरो नहीं है, one, M zero L zero इस तरीके से लिखना है, टी जीरो, ठीक है, और डायमेंशन लेस है, ऐसे इसको भी लिखना है M zero L zero T zero. तो यहाँ से Q की कितनी आई, Q की आई एल माइनस वन। अब जो ये पूरा का पूरा है, ठीक है, ये पूरा किसके इक्वल है, ये पूरा आपका F के इक्वल है, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, F is equal to X, ठीक है, इसकी तो आपकी कोई डायमेंशन है ही नहीं, ठीक है, F is equal to X यानी इसकी कितनी हो गई, M L T minus two, ठीक है, क्या आ गई, M L T minus two. तो P upon X आपको निकालना है, तो P की वैल्यू आपकी कितनी है, T minus one divided by M L T माइनस टू, ठीक है, इतनी आई, इसको ऊपर लेके जाएंगे एम माइनस वन, बस आपको देखिए इसी को करने से आपको पता लग गया एम माइनस वन, तो आपका आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, तो इसको जब ऊपर ले जाएंगे फिर से आपने अपना टाइम बचाया, M minus one L minus one, ये ऊपर जाएगा तो टी वन, ठीक है। तो इस तरीके से आपका जो है ऑप्शन नंबर वन आंसर आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं ग्यारहवां question, the position of a particle at any instant of time t is given by the relation. Okay, अब यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहला, जो e की पावर है इसका ये कांस्टेंट वैल्यू है, मतलब ये डायमेंशनलेस है, मतलब जो ये है ये भी आपका क्या है, dimensionless. A t is equal to कितना हो जाएगा, M zero L zero T zero, तो यहाँ से ए की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, वो टी नीचे आ जाएगा फिर ऊपर चला जाएगा तो टी माइनस वन, एक आपका आंसर ये आया t minus one, option number A, ठीक है। आप इससे मत करिए, आप थोड़ा सा जो इक्वेशन है उस इक्वेशन को आप ओपन कर लीजिए। X is equal to कितना आ जाएगा, v upon ए। X क्या है, x आपका क्या है, पोजीशन है, पोजीशन यानी आपको कितनी डिस्टेंस पे आपका रखा गया, तो L, v का कितना है, L T minus one upon A, L से L cut गया तो a is equal to कितना आ गया, a is equal to आपका आ गया t की power minus one, a is equal to कितना आ गया, a is equal to t की पावर माइनस वन, वही आपका आना है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, सेम उसी कंडीशन पे है, ये आपको करना पड़ेगा। जो एक चलती कार का वेग इतना है, वहाँ v ये है, x और y की निकालिए, तो एक x is equal to कितना हो जाएगा, sorry v is equal to कितना हो जाएगा, x upon t, तो x is equal to कितना हो गया, वी टी, यानी L T minus one into T, तो इससे ये कट जाएगा तो L आ गया, ठीक है। x की कितनी आ गई, L यानी मीटर, मतलब ये दो ऑप्शन तो आपके चले गए, ठीक है। अब वाई टी किससे निकालिएगा, ठीक है, ये दो ऑप्शन आपके किसी काम के नहीं रहे, ठीक है। अब आप निकालिएगा y t, v is equal to y t, ठीक है, तो v की होती है L T minus one is equal to y, ये अपॉन टी नीचे चला जाएगा, ऊपर जाएगा तो L T minus two, L T minus two का मतलब जो आपका है इसका ये हो जाएगा, यहाँ से आएगा ना एल टी माइनस टू, तो मीटर सेकेंड माइनस टू, ये ऑप्शन नंबर फोर कौन सा है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है, ठीक है। आगे सेम यही क्वेश्चन है, ठीक है, इसको आप ट्राई कीजिएगा। जो F is equal to A under root x minus B T, तो अंडर रूट की मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे जो अंडर रूट है इसकी पावर जो होती है, अंडर रूट का मतलब होता है पावर वन बाई टू, पावर कितना होता है आपका वन बाई टू। तो बस अब फिर आसानी से निकल जाएगा। देखिए आपका, आपको निकालना है F is equal to A root X, ठीक है, वहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं। या अगर आपको इतना टिपिकल लगता है तो आप इससे निकाल लीजिएगा, F is equal to B T से आपको कोई पूरा सॉल्व तो करना नहीं है, आप यहाँ से निकालिएगा F is equal to B T M L T minus two is equal to B T, ये ऊपर चला जाएगा तो ये M L T minus three हो गया, ठीक है। तो M L T minus three में से आपका देखिए इस तरीके से आप सिंपल सा भी निकाल सकते हैं, यहाँ से पावर वन बाई टू आपको पता लग जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर ए। नहीं तो आप इसको पूरा जो है वो पूरा का पूरा आप इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, जो आपका जैसे एफ में आता है तो जैसे मैं जो एक्स के टर्म में भी आपका निकाल के दिखाता हूँ आपको, ठीक है। एफ इज इक्वल टू कितना है, ए रूट एक्स, ठीक है। तो एफ की कितनी हो गई, M L T minus two, और ये नीचे जाके एल की power one by two, L की पावर वन बाई टू ऊपर जाएगा माइनस वन बाई टू, तो एल वन में से वो घटाया तो एल की power one by two T minus two, यानी वही आपका कौन सा है, K G metre half second minus two, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं question number fourteen, X is equal to A T square plus B T cube. अब यहाँ पे मैं आपसे चाहूँगा आप पेन का भी यूज ना करें, ऐसे ही निकालें डायरेक्ट। कैसे होगा, x की आपकी क्या होगी मीटर, इसकी कितनी होगी सेकंड स्क्वायर, तो ऊपर जाके मीटर सेकंड माइनस टू सीधा एक से आपका निकल जाएगा, बस आंसर, ठीक है। तो इतना जल्दी जल्दी आपको करना है। अब आपको यहाँ तक मुझे लगता है कि आपको थोड़ा प्रैक्टिस भी हो गई है, अब आप पेन ना चलाएं, सीधा सीधा निकालें, ठीक है। तो आप निकाल सकते हैं, कैसे निकला फिर भी मैं आपको समझाता हूँ। X is equal to A T square, तो ए इज इक्वल टू कितना हुआ x upon T square, x का क्या है मीटर, टी का क्या है सेकंड स्क्वायर, आंसर, ठीक है जी, डन, ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं, one of the following four dimension quantities which one qualifies to be dimensionless constant. जो आपका सॉरी डायमेंशनलेस नहीं है, डायमेंशनल कांस्टेंट है, जो आयामी स्थिरांक है वो आपका क्या कहा जाता है, acceleration due to gravity, surface tension of water. देखिए सबसे पहले तो आपकी वो वैल्यू क्या होनी चाहिए, कांस्टेंट होनी चाहिए, स्थिरांक होनी चाहिए। जो आपका ये है वेलोसिटी ऑफ लाइट फिक्स रहती है three into ten to the power eight metre per second. आयामी स्थिरांक आपके एक्चुअल में होते क्या कि उनके पास डायमेंशन होगी लेकिन वो क्या रहेंगे, कांस्टेंट रहेंगे। लेकिन जो ये है जी की वैल्यू आपकी चेंज होती रहती है, ठीक है, जो ये है ये आपका चेंज होता रहता है। वेट जो है वो जी पे डिपेंड करता है, इसलिए वो आपका क्या है वो चेंज होता रहता है। मास आपका भले ही सेम रहता हो लेकिन weight W is equal to क्या होता है एम जी, जी अगर चेंज होगा तो वेट भी आपका चेंज होगा, तो कांस्टेंट तो हुआ नहीं, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, निर्वात में प्रकाश का वेग, ठीक है। तो स्टूडेंट आपने आज का यह वीडियो देखा, आपको कैसा लगा आप हमें जरूर बताएं। आज आपने ये रिकॉर्डेड में देखा, बहुत जल्दी हम आपके लिए लाइव क्लासेस दोबारा से शुरू करेंगे।
इसी आशा में कि आप मेहनत कर रहे होंगे, सरकारी नौकरी के सपने को पाने के लिए जी जान से लगे हुए होंगे। हम मिलेंगे फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय Uttarakhand.